अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज Anatomy और Physiology के चैप्टर नंबर थ्री का हम लास्ट टॉपिक डिस्कस करें, Anatomy of Reproductive System। So reproductive system anatomy में रिप्रोडक्शन, सो सबसे पहले कि रिप्रोडक्शन है क्या। रिप्रोडक्शन जो है वो एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है जिसमें कोई भी इंडिविजुअल जो है वो फर्दर आगे न्यू इंडिविजुअल जो है वो प्रोड्यूस करता है विद द हेल्प या with the partnership of its partner. और जो न्यू इंडिविजुअल्स होंगे वो अपनी जो ट्रेट्स में है वो उस काफ़ी हद तक सिमिलर होंगे अपने पेरेंट्स से। और रिप्रोडक्शन जो है वो तकरीबन लाइफ का एक असेंशियल प्रोसेस है और तकरीबन हर लिविंग ऑर्गेनिज्म जो है ना वो रिप्रोड्यूस कर रहा है, अपनी जो है वो रिप्रोडक्शन के ज़रिए अपने नंबर ऑफ़ इंडिविजुअल्स को इंक्रीज़ कर रहा है। तो अब यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम पढ़ रहे हैं ह्यूमन का, तो ह्यूमन में हम पढ़ेंगे मेल और फीमेल का reproductive system. So male and female reproductive system जो है वो किन किन पार्ट्स पर मुश्तमिल होते हैं, तो वो अब हमने देखना है कि male and female reproductive system are the series of glands and tubules. क्या है रिप्रोडक्टिव सिस्टम में जो है वो सीरीज़ है ग्लैंड्स की और ट्यूब्यूल्स की, वो जो है वो इन्वॉल्व होती हैं producing that produce and nature sex cell. और इसके बाद क्या है, सेक्स सेल मौजूद होते हैं and transport them to the site of fertilization, और वो इनको जो है वो साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन में ट्रांसपोर्ट करते हैं। सो, क्या है, male and female reproductive system जो है वो सीरीज़ ऑफ ग्लैंड्स और ट्यूब्यूल्स हैं जो कि प्रोड्यूस करती हैं सेक्स सेल को और फिर उनको ट्रांसपोर्ट करती हैं साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन पे। अब Anatomy of male reproductive system में हम बात करेंगे कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो कौन कौन से ऑर्गन्स पर पर मुश्तमिल होता है। इसमें ये होता है कि कुछ ऑर्गन जो है वह हमें बाहर मतलब इंटरनल होते हैं जो हमें फ़िज़िकल नज़र नहीं आ रहे होते, और कुछ ऑर्गन्स जो होते हैं वो एक्सटर्नल होते हैं जिन्हें एक्सटर्नल जेनिटल्स कहते हैं, जो कि हम फिज़िकली अपनी जो है वो नेकेड आई से देख सकते हैं, उनको जो है वो ऑब्ज़र्व कर सकते हैं क्या है। सो, सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि ऑर्गन में टेस्टीज़, मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का सबसे मेन ऑर्गन जो है वो टेस्टीज़ हैं, और टेस्टीज़ का काम क्या है कि ये स्पर्म की प्रोडक्शन करती हैं। उसके बाद आ जाता है पेनिस का स्ट्रक्चर। पेनिस का स्ट्रक्चर क्या होता है कि इसका काम क्या है, इसका काम जो है वो एक तो यूरिनेशन में मेल में हेल्प करता है, और सेकंड काम जो है वो इसका स्पर्म ट्रांसपोर्टेशन या एजैकुलेशन जो है वो उसमें इन्वॉल्व है। उसके बाद स्क्रोटम है। स्क्रोटम क्या है कि आउटर जो है वो मेम्ब्रेनियस लेयर है जो कि टेस्टिस को सराउंड कर रही होती है, उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रही होती है। उसके बाद एपिडिडमिस का स्ट्रक्चर क्या होता है, एपिडिडमिस एक डक्ट है जो कि है जो कि टेस्टिस में बनने वाले स्पर्म को फर्दर प्रोसेसिंग के लिए जो है वह आगे लेके जाती है। उसके बाद वास डिफरेंशिया, ये भी एक जो है वो डक्ट है मेल और सो वास डिफरेंशिया जो है वो इसने भी जो है वो स्पर्म की जो है वो ट्रांसपोर्ट में हेल्प करनी है। उसके बाद आ जाता है यूरिथ्रा का स्ट्रक्चर। यूरिथ्रा का स्ट्रक्चर वैसे यूरिनेशन के लिए जो है वो यूज़ होता है, लेकिन मेल का जो होता है यूरिनरी सिस्टम और रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है वो एंड पे आके कंबाइन होता है। तो इनमें यूरिथ्रा का काम जो है वो यूरिनेशन के अलावा इजैकुलेशन या स्पर्म की ट्रांसपोर्ट जो फीमेल की बॉडी में है वो भी इस यूरिथ्रा वो उसमें भी ये मतलब स्पर्म की ट्रांसपोर्ट में ये इन्वॉल्व है। बॉडी में इन्वॉल्व करने के लिए तो यहाँ पे जो है वो पिंस का स्ट्रक्चर मौजूद होगा। उसके बाद क्या आ जाता है कि सेमिनल वेजिकल। सेमिनल वेजिकल्स क्या हैं कि सेमिनल जो वेजिकल्स होती है ना, ये सैक लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो कि प्रेजेंट होते हैं ब्लैडर और रेक्टम के दरमियान। अब इसके बाद जो नेक्स्ट स्ट्रक्चर सेमिनल वेजिकल के बाद आ रहा है वो है प्रोस्टेट ग्लैंड का। प्रोस्टेट ग्लैंड जो होता है ना, ये एक ग्लैंड है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का और इसकी ओवल शेप्ड होती है और ये जो है वो ना सराउंड करता है बेस ऑफ the bladder को, मतलब ब्लैडर के जो है वो बेस पे मौजूद होता है। ये तो ओवरऑल हमने देखा कि कौन कौन से जो है ऑर्गन इन्वॉल्व होते हैं। अब हम देखते हैं कि किस ऑर्गन जो है, कौन सा ऑर्गन जो है वो कैसे इन्वॉल्वमेंट कर रहा है या उसका स्ट्रक्चर क्या है। सबसे पहले ये यहाँ पे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम दिखाया हुआ है। इसमें ये वाला स्ट्रक्चर जो है वो पेनिस का स्ट्रक्चर है। उसके बाद ये वाला जो है, ये वाली जो स्ट्रक्चर है ये टेस्टीज़ हैं। ये वाली जो चीज़ है वो एपिडिडमिस है। उसके बाद ये जो है वो डक्ट वास डिफरेंशिया का स्ट्रक्चर है। वास डिफरेंशिया के स्ट्रक्चर के बाद यहाँ पे ये वाले जो स्ट्रक्चर जो इस तरह का मौजूद है ये सेमिनल वेजिकल है। सेमिनल वेजिकल के बाद ये वाला जो है ये प्रोस्टेट ग्लैंड है। प्रोस्टेट ग्लैंड जो है वो इसके बाद उसके बाद ये यहाँ पे ब्लैडर का स्ट्रक्चर है और ब्लैडर के बाद ये वाला जो है वो जो है वो मेम्ब्रेनियस जो टेस्टिस को सराउंड कर रही है इसको कहते हैं कि ये है स्क्रोटम। क्या दिखा रहे हैं? टेस्टिस जो हैं वो स्पर्म फॉर्मेशन में इन्वॉल्व है। नेक्स्ट क्या है? स्क्रोटम जो है वो कूल्स, ये वाली जो येलो कलर की स्क्रोटम। उसके बाद है एपिडिडमिस और स्पर्म, ये वाला एपिडिडमिस है, इसका काम क्या है? इसने जो है वो स्पर्म की जो है वो ट्रांसपोर्ट में हेल्प करनी है। नेक्स्ट क्या आ रहा है? डक्ट डिफरेंशिया या स्पर्म डक्ट, ये वाली जो इधर को मौजूद है। उसके बाद है सेमिनल वेजिकल, ये वाला स्ट्रक्चर यहाँ पे सेमिनल वेजिकल का है, सीमन प्रोड्यूस करने हैं। उसके बाद प्रोस्टेट सीमन जो है वो यहाँ पे प्रोड्यूस हो रही है। नेक्स्ट जो आ जाता है पिंस का स्ट्रक्चर है, इसका काम ट्रांसपोर्ट है। उसके बाद यूरिथ्रा और यूरिनरी ब्लैडर जो है वो उसका स्ट्रक्चर आ रहा है। अब नेक्स्ट अब बात करें कि टेस्टीज़ क्या हैं। ये एक स्ट्रक्चर टेस्टीज़ का दिखाया हुआ है। टेस्टीज़ में ये वाली जो है वो जो है वो टेस्टीज़ हैं, यहाँ से स्पर्म ने प्रोड्यूस होकर यहाँ पे एंटर होना है। टेस्टिस का क्या है? The testis are the ovoid structure. Ovoid structure मतलब इनकी शेप ये वाली ओवॉइड स्ट्रक्चर है, where spermatozoa are formed and male sex hormone testosterone. अब यहाँ पे क्या होना है, यहाँ पे स्पर्म बनने हैं और उसके अलावा क्या बनना है, टेस्टोस्टेरोन, मतलब स्पर्मेटोजोआ बनने हैं और सेक्स हार्मोन जो है वो टेस्टोस्टेरोन जो है वो टेस्टीज़ में प्रोड्यूस होना है। नेक्स्ट स्ट्रक्चर जो यहाँ पे दिखा रहे हैं वो स्ट्रक्चर आ जाता है पिंस का। पिंस का स्ट्रक्चर कौन सा है? ये वाला स्ट्रक्चर है। The penis is a cylindrical organ, ये नज़र आ रहा है ना आपको, ये सिलेंड्रिकल ऑर्गन है made up of specialised tissue. अब जो इसके टिश्यू हैं वो स्पेशलाइज्ड, जिसका हार्ट जो है वो सेल अपने फंक्शन के लिहाज से स्पेसिफिक है, तो हार्ट टिश्यूज़ अपने फंक्शन के लिहाज से स्पेसिफिक हैं। इसी तरह डिफरेंट जो है वो टाइप्स के टिश्यू जो है वो कंबाइन होकर ऑर्गन बना रहे हैं, तो ये स्पेशलाइज्ड जो है वो टिश्यू जो है वो बनाते हैं पिंस के स्ट्रक्चर को। And are designs to convey both urine and sperm. अब हमने क्या पढ़ा था कि जो मेल है ना, मेल में जो उनका यूरिनरी सिस्टम है और जो उनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वो कंबाइन हो जाता है। तो यहाँ पे पिंस के जो काम है, एक तो इन्होंने जो है वो सीमन जो है वो उसको आउटसाइड the body जो है रिमूव करना है और क्या करना है, यूरिन को बॉडी से रिमूव करना है। सो यूरिन और सीमन जो है ना उनको बॉडी से बाहर जो है वो ट्रांसपोर्ट, वो काम जो है वो पिंस का है। उसके बाद नेक्स्ट आ रहा है scrotum. Scrotum is a pouch of skin. क्या है, एक स्किन का पाउच है एंड सबस्टीशियस सब सबक्यूटेनियस टिश्यूज़ हैं that house the tissue the testes that house the testes suspended from the lower abdominal posterior to the penis. क्या मतलब एक पाउच लाइक स्ट्रक्चर है, यहाँ पे ये वाला होगा स्क्रोटम, ये टेस्टीज़ का स्ट्रक्चर पाउच लाइक स्ट्रक्चर है जो कि टेस्टीज़ को सराउंड कर रहा है। और टेस्टीज़ को क्या करने का इसका काम है, सबसे पहले तो यह है कि ये बॉडी के लोअर साइड पे मौजूद है, एब्डोमिनल में, एब्डोमिनल पोर्शन में, और पोस्टीरियर टू the pins यानी पिंस के स्ट्रक्चर से पीछे की तरफ मौजूद है। स्क्रोटम के बाद आ जाता है एपिडिडमिस। एपिडिडमिस कौन सा स्ट्रक्चर है, ये वाला स्ट्रक्चर जो यहाँ पे दिखाया हुआ है एपिडिडमिस। एपिडिडमिस जो है वो टाइटली कॉइल ट्यूब्यूल्स, ये कॉइल ट्यूब्यूल्स है जो कि एडजेसेंट है टेस्टीज़ के। ये टेस्टीज़ का स्ट्रक्चर है, इसके एडजेसेंट ये जो है वो मौजूद, इसके एडजेसेंट जो है वो यहाँ पे ये एपिडिडमिस मौजूद है। To the testis and leading from testis to the vas deferentia. और इसके बाद क्या है, टेस्टीज से ये वास डिफरेंशिया का स्ट्रक्चर है, तो ये आगे कनेक्ट हो रही है वास डिफरेंशिया से। So each epididymis is highly coiled tubules lying adjacent to the testes and leading from the testes to the vas deferentia. मतलब कि टेस्टीज के एडजेसेंट है और वास डेफरेंशिया से नेक्स्ट जो है वो कंबाइन हो रही है। उसके बाद वास डेफरेंसिस का स्ट्रक्चर। वास डेफरेंसिस है क्या? हर वास डेफरेंसिस जो है ना वो एक मस्कुलर ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसकी लेंथ जो है वो 45 जो है वो सेंटीमीटर होती है।
Leading from to the epididymis up into the body cavity, और बॉडी कैविटी के अंदर ये बॉडी कैविटी के अंदर जा रहा है एपिडिडमिस से, ये आउटसाइड द बॉडी है और ये इनसाइड द बॉडी जा रहा है। Ejaculatory ducts where it unite and empties its connect into the urethra. कहाँ पे? यहाँ पे ये जाके कनेक्ट हो रहा है यूरिथ्रा से। क्या कर रहा है यहाँ पे? यूरिथ्रा में यूरिन आना है ना, यूरि यूरिटर से, और ये वॉस डिफरेंशिया यहाँ पे जाके जो है वो यूरिथ्रा के अंदर ओपन हो रहा है। सो वास डिफरेंशिया क्या है? Each vas deferentia is muscular tube 45 centimetre in length leading from to the epididymis up into the body cavity to the ejaculatory duct where it unite and empties, uh, empties its content into the urethra, जहाँ पे ये अपने कंटेंट को यूरिथ्रा में जाकर रिमूव कर देगा। उसके बाद है सेमिनल वेसिकल। सेमिनल वेसिकल्स क्या है कि each seminal vesicle is a sac like structure attach to the vas deferens near the base of the urinary bladder. यानी यूरिनरी ब्लैडर के बेस पर वास डिफरेंशिया जो है वो अटैच होती हैं एक दूसरे से। किसके ज़रिए? ये वाला सेमिनल वेसिकल का स्ट्रक्चर है, ये वाला स्ट्रक्चर सेमिनल वेसिकल का। अब सेमिनल वेसिकल क्या है? सैक लाइक स्ट्रक्चर है और उन्होंने कहा है क्या इसका फंक्शन है कि ये अटैच कर रही है वास डिफरेंशिया को near the base of urinary bladder, मतलब जहाँ से ब्लैडर स्टार्ट हो रहा है वहाँ पे ये जो है वो उसके साथ यूनाइट कर रही है। उसके बाद आ जाता है प्रोस्टेट ग्लैंड। प्रोस्टेट ग्लैंड कौन से हैं? यहाँ पे प्रोस्टेट ग्लैंड मौजूद होंगे। The prostate gland is the chest nut shape, मतलब नट टाइप इसकी शेप होती है। स्ट्रक्चर सराउंडिंग द यूरिथ्रा, जो कि यूरिथ्रा को सराउंड कर रहा है as the base of urinary bladder, urinary bladder की बेस पर। कहाँ पर? यहाँ पर यूरिनरी ब्लैडर की बेस पर जो है वो इसको यूरिथ्रा को सराउंड कर, यूरिनरी ब्लैडर जो के पास जो है वो यूरिथ्रा को सराउंड कर रहा है प्रोस्टेट ग्लैंड। नेक्स्ट जो है वो अब आ रहा है कि फीमेल Reproductive system. पहले हमने डिस्कस किया था मेल Reproductive system, जिसमें हमने देखा कि मेल Reproductive system जो है वो इन हमने देखा कि मेल Reproductive system जो है वो इन मेजर ऑर्गन से जो है वो मिलकर बना होता है और ये तमाम ऑर्गन जो है वो अपना अपना फंक्शन पर। सो नेक्स्ट यहाँ पे है कि फीमेल Reproductive system. तो फीमेल Reproductive system पे पढ़ेंगे कि फीमेल Reproductive system किन किन ऑर्गन्स पर मुश्तमिल होता है। सो फीमेल Reproductive system के एक्सटर्नल ऑर्गन या एक्सटर्नल जेनिटल की बात करते हैं तो सबसे पहला जो एक्सटर्नल ऑर्गन यहाँ पे लिखा हुआ है वो विजाइना का लिखा हुआ है। विजाइना, इसको बर्थ कैनाल भी कहते हैं विजाइना को। विजाइना जो है वो मस्कुलर ट्यूब होती है और क्या होती है, इसके अंदर हाईली ब्लड वेसल्स मौजूद होती हैं और नर्व्स मौजूद होती हैं। और क्या ये इनका क्या काम होता है कि ये एक उसको जो है वो वो स्ट्रक्चर है जहाँ से हमारी जो यूट्रस है वो आउटसाइड the body open हो रही है। तो ये स्ट्रक्चर जो है वो विजाइना का है। उसके बाद नेक्स्ट स्ट्रक्चर जो है वो लिबिया माइनोरा का है। लिबिया माइनोरा का क्या है? लिबिया माइनोरा जो है वो एक थिन फोल्डेड स्ट्रक्चर है, ये वाला टू फोल्डेड स्ट्रक्चर है जो कि इसको जो है वो सराउंड कर रहा होता है विजाइना को और जो है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है लिबिया मोनेरा। उसके बाद लिबिया में जो मेजोरा, लिबिया मेजोरा जो है वो उससे बाहर की आउटर फोल्डिंग है, ये थोड़ा स्वेलिंग पोर्शन होता है। और उसके बाद जो लिखा होता है एक हाइमन, हाइमन का स्ट्रक्चर क्या होता है कि यहाँ इसको जो है वो विजाइना को सराउंड करने के लिए एक लेड लाइक स्ट्रक्चर मौजूद होता है जिसको हाइमन कहते हैं। मतलब एक thin piece of skin that surround, uh, that surround and partially, uh, cover the vaginal opening of the female is called the hymen. So कौन कौन से पॉइंट है? Vagina, labia minora and hymen. Vagina की बात करें, विजाइना का स्ट्रक्चर जो हमने ये यहाँ पे देखा कि विजाइना होती क्या है। It is a muscular tube, मतलब मसल से मिलकर बनी है। It is a muscular tube well supplied with the blood vessel and nerve. It is extended from to the walls to three to the to to the uterus and it is situated behind the bladder and the urethra and in front of the rectum and the anal canal. So एक एक पॉइंट को करके देखते हैं क्या है। मस्कुलर ट्यूब है, well supplied with the blood vessels, मतलब हाईली ब्लड वेसल्स जो है वो यहाँ पे सप्लाइड होती हैं और उसके अलावा नर्व्स जो होती हैं उनका कनेक्शन होता है। उसके बाद ये एक्सटेंड कहाँ से कर रही हैं, वॉल्स के स्ट्रक्चर से यूट्रस तक एक्सटेंड कर रही हैं और ये कहाँ पे मौजूद हैं, बिहाइंड the bladder, मतलब ब्लैडर से पीछे की तरफ हैं, एंड the urethra, urethra से पीछे की तरफ है, and in front of the rectum and anal canal, और एनल कैनाल से जो है वो आगे की तरफ। मतलब ये कि हमारा यूरिनरी सिस्टम जो है वो हमारे इसके विजाइना के स्ट्रक्चर से आगे की तरफ मौजूद है और जो हमारा रेक्टम का स्ट्रक्चर है जो है वो पीछे की तरफ मौजूद है। जैसा कि यहाँ पे ना इन्होंने दिखाया हुआ है, सबसे पहले क्या दिखाया हुआ है, ये यू, ये यूट्रस है। यूट्रस के बाद ये वाला जो सर्विकल रीजन है ये सर्विक्स का है, ये वाला जो मस्कुलर है ये विजाइना है और उसके बाद ये यूरिटर्स आ रही हैं, ये वाला ओवरी का स्ट्रक्चर है, ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन फिम्ब्रियाई की है। उसके बाद ये इन्फंडिबुलम का स्ट्रक्चर है जहाँ पे फर्टिलाइजेशन होगी और ये क्या है यूट्राइन ट्यूब्यूल। और ये सारा ओवरऑल जो है वो इसका जो फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम दिखाया हुआ है। नेक्स्ट आ जाता है कि लिबिया माइनोरा क्या है। Labia minora, the labia minora are flattened longitudinal folds between the labia majora that form a hood around the clitoris and many blood vessels cause the labia minora to appear pink.
क्या है कि लिबिया माइनोरा जो है वो फ्लैटेंडेड है, मतलब ये फ्लैट है स्ट्रक्चर में, लॉन्गिट्यूडनल मतलब ये थोड़ा लंबाई में है, folds between the labia majora मतलब ये वाले दो पोर्शन जो हैं वो लिबिया माइजोरा के हैं ना, तो उन माइजोरा के दरमियान में जो है लिबिया माइनोरा मौजूद है। And form the hood like, और एक हुड लाइक स्ट्रक्चर, ये एक हुड लाइक स्ट्रक्चर जो है वो बना रहा होता है। अब क्या है कि मैनी ब्लड वेसल्स का, और इसका कलर जो है वो पिंक कलर होता है, किस वजह से, क्योंकि यहाँ पे ब्लड वेसल्स मौजूद होती हैं। लिबिया माइनोरा के बाद है कैलिटोरिस का स्ट्रक्चर। कैलिटोरिस का स्ट्रक्चर क्या है, यहाँ पे ये एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है। तो कैलिटोरिस क्या है, clitoris is a mass of erectile tissue at the anterior end of the walls between the labia minora and the clitoris compressed to the penis and has a, uh, similar structure. क्या कह रहे हैं कि कैलिटोरिस जो है वो मास है, है एरेक्टाइल्स टिश्यू का and the anterior end of the wall, मतलब ये वाले वॉल जो स्ट्रक्चर है इसके ये वाला ओवरऑल स्ट्रक्चर इस वॉल्स का है ना, तो इसके एंटीरियर एंड पे ऊपर वाले पोर्शन पे मौजूद है बिटवीन the Libya minora. ये वाला स्ट्रक्चर लिबिया माइनोरा का था ना, तो ये इन दोनों के दरमियान में मौजूद है। अब वो कह रहे हैं कि इसका स्ट्रक्चर जो है ना वो पिंस के स्ट्रक्चर यानी मेल में पिंस के स्ट्रक्चर से जो है वो काफ़ी सिमिलर होता है, लेकिन यहाँ फीमेल्स में जो है वो इसका स्ट्रक्चर और होगा, लेकिन मेल में और, लेकिन जो है वो इनमें थोड़ी सी सिमिलैरिटीज़ जो है वो पाई जाती है। नेक्स्ट आ जाते हैं इंटरनल ऑर्गन्स, मतलब फीमेल रिप्रोडक्टिव के ये वाले तो एक्सटर्नल जेनिटल्स की हमने बात की थी ना, जो जो मौजूद होते हैं। अब हम उनकी बात करेंगे जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं। तो इंटरनल ऑर्गन में पहला स्ट्रक्चर जो है वो यूट्रस का आ रहा है। यूट्रस के बाद ओवरीज हैं, यूट्राइन ट्यूब्यूल्स या फ्लोपियन ट्यूब्यूल्स हैं और मैमरी ग्लैंड या ब्रेस्ट का स्ट्रक्चर है। ओवरीज़ क्या करती हैं, फीमेल्स में जो है वो ना दो ओवरीज़ मौजूद होती हैं। दो ओवरीज़ जो हैं वो आगे कॉमन डक्ट में ओपन होती हैं यूट्रस में। तो ओवरीज़ में क्या का क्या काम है, फीमेल गोनाड्स हैं ना, मतलब कि एग की प्रोडक्शन जो है वो ओवरीज़ में होगी। सो क्या है, these are the female gonads, these are two ovaries lie on each side of the uterus. Uterus की हर साइड पे each ovary is weight is four to eight gram and ovaries are almond shape in size is variable. तो एक एक बात को डिस्कस करेंगे कि जो फीमेल में ओवरीज़ क्या है, ओवरीज़ जो हैं वो इसके गोनाड्स हैं। गोनाड्स ने क्या करना है, गैमेट्स प्रोड्यूस करने हैं। सो ओवरीज जो हैं वो एग प्रोड्यूस करेंगी। इनका नंबर कितना है, दो ओवरीज़ हैं जो कि एक यूट्रस जो है वो इसकी दोनों साइडों पे दो ओवरीज़ जो है मौजूद हैं। इसका average weight four to eight gram होता है और ओवरीज़ की आलमंड शेप होती है और इनका साइज़ जो होता है ना वो वेरिएबल कर रहा होता है। मतलब जिस तरह हर बंदे का फीमेल में उनका बॉडी स्ट्रक्चर बॉडी साइज़ एक अलग होता है, इसी तरह उनमें मौजूद इंटरनल स्ट्रक्चर का साइज़ भी जो है वो उसी हिसाब से वेरी करेगा। नेक्स्ट आ जाता है यूट्रस। यूट्रस क्या होता है, it is known as the womb. Womb मतलब के बर्थ बर्थ कैनाल के तौर पर भी जो है वो एक्ट करती है। It is organ which protect and provide nutrients to the fertilized ovum on its weight is इसका क्या मतलब है? इसके इसने न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करने हैं फर्टिलाइज्ड ओवम, यानी कि जाइगोट बनने के बाद वो यूट्रस के अंदर इम्प्लांट हो चुका है, तो अब उस जाइगोट को जो है जो है फीटस एम्ब्रियो का जो स्ट्रक्चर है उसको जो न्यूट्रिशन चाहिए वो किसने प्रोवाइड करनी है? यूट्रस ने ही प्रोवाइड करनी है। इसका वेट जो होता है थ्री से फोर्टी थर्टी से फोर्टी ग्राम तक होता है और ये कहाँ पर pelvis lies into the pelvis, मतलब हमारे रेक्टम और ब्लैडर के के, के दरमियान हमारे पेल्विक रीजन में मौजूद होती है। ये वाली जो है हम यूट्रस की बात करें, हमारे ब्लैडर जो है और रेक्टम के दरमियान जो है वो मौजूद है और क्या है कि ये इसका काम जो है वो नॉरिशमेंट प्रोवाइड करना है। नेक्स्ट जो आ जाता है वो सिस्टम का, वो इसका फंक्शन क्या है। Now four inches tube that extend from to the ovary to uterus. Ovary से यूट्रस तक जो क्या कर रही है, ओवरी से यूट्रस तक जो है वो एक्सटेंड की हुई है। फंक्शन क्या है? सबसे पहले ये क्या है कि फिम्ब्रियाई जो है वो फिलोपियन ट्यूब्यूल्स की बात हो रही है। ये ये हम बात कर रहे हैं फ्लोपियन ट्यूब्यूल्स की। फ्लोपियन ट्यूब्यूल्स जो हैं वो कहाँ से कहाँ तक एक्सटेंड कर रही हैं, मतलब ओवरी और यूट्रस। ये ओवरी है यहाँ पे मौजूद, ये जिस तरह के ये ओवरी है और ये वाली जो है वो यूट्रस है। ओवरी और यूट्रस के दरमियान ये वाला जो स्ट्रक्चर है, ये वाला जो फिम्ब्रियाई का स्ट्रक्चर है, इसको फ्लोपियन ट्यूब्यूल्स का स्ट्रक्चर कहेंगे। तो इसका फंक्शन क्या है, फिम्ब्रियाई जो है वो स्विप करती हैं oocyte into the tube tubules. ये वाली जो फिम्ब्रियाई का स्ट्रक्चर मौजूद है, यहाँ पे फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस जो मौजूद हैं, इन्होंने क्या करना है कि एग को ओवरी में से मूव करवा के जो है ना, यहाँ पे ओवरी से मूव करवा के इन्होंने इधर से मूव करवा के लेके आना है यूट्रस में। तो इनका क्या काम है कि इन्होंने स्विप करना है एग को ओवरी से। और नेक्स्ट इनका क्या है, cilia and peristalsis move its along, और इससे सीलिया और पेरिस्टाल्सिक मूवमेंट के ज़रिए होती हैं। Fertilization occur within the twenty four after ovulation, मतलब जब एग प्रोड्यूस हो जाता है, यानी एग जो है वो वहाँ से मूव करके जो है वो फिम्ब्रियाई के स्ट्रक्चर से मूव करके ओवम के स्ट्रक्चर में आएगा, तो वहाँ वहाँ पे जो है वो फर्टिलाइजेशन ट्वेंटी फोर आवर के अंदर हो जाएगी। Zygote reach the uterus about seven day after ovulation, और जाइगोट जो है ना यूट्रस के बाद के पास जो है वो सेवन डे में के बाद पहुँचेगा। कैसे? ये ओवरी है और ये यहाँ पे यूट्राइन वॉल या फिम्ब्रियाई का स्ट्रक्चर मौजूद है। यहाँ से एग जो सेल है उसने यहाँ पे मूव करना है, फिर उसको यहाँ से जो है वो मूव करवा के इधर यूट्रस में लेके आना है। अब वो कह रहे हैं कि जब वो यहाँ से जो है रिमूव होता है तो ट्वेंटी फोर आवर के अंदर जो है वो फर्टिलाइजेशन का प्रोसेस जो हो जाता है। उसके बाद फर्टिलाइजेशन होने के बाद वो यहाँ से जो है वो मूव करता है और मूव करके यहाँ यूट्रस में आके इम्प्लांट होता है और इस सारे प्रोसेस को जो है वो सेवन डे जो है वो लग जाते हैं।
और जाइगोट को जो है वो यूट्रस तक पहुंचने पहुंचने में, यानी सारे रास्ते को कवर करने में सात दिन का टाइम लगता है। उसके बाद लास्ट पार्ट जो आ जाता है ना Anatomy में जो है वो ब्रेस्ट का स्ट्रक्चर है या मैमरी ग्लैंड्स हैं। तो मैमरी ग्लैंड या ब्रेस्ट क्या होती हैं कि मॉडिफाइड स्वेट ग्लैंड है that produce the milk और लैक्टेशन, और we can say that the lactation. हमारी बॉडी में स्वेट ग्लैंड तो मौजूद होते हैं, जैसे आपको पता है कि उनका क्या स्वेटिंग यानी टेम्परेचर हाई है तो हमें हाई स्वेटिंग होती है, तो हमारी बॉडी का जो इंटरनल होम्योस्टेसिस या वाटर बैलेंस है उसको मेंटेन रखा जाता है। इसी तरह वो कह रहे हैं कि जो ऑर्गेनिजम्स हैं ना उनमें उनके स्वेट ग्लैंड जो है वो मॉडिफाइड हो गए हैं, तो मॉडिफाइड होकर स्वेट ग्लैंड जो है वो मेमोरी ग्लैंड में चेंज हो गए हैं और मेमोरी ग्लैंड में उनका क्या काम है, मेमोरी ग्लैंड में वो मिल्क प्रोडक्शन करेंगे बजाय इसके कि वो स्वेट ग्लैंड, यानी स्वेट ग्लैंड में ही फर्द की फर्दर जो है वो एवोल्यूशन हुआ, उसमें फर्दर चेंजेस हुई तो मेमोरी ग्लैंड बन गई। ये जैसा कि ये वाले जो हैं वो मेमोरी ग्लैंड का स्ट्रक्चर दिखाया हुआ है। अब वो कह रहे हैं कि amount of adipose tissue determine the size of breast. अब साइज़ ऑफ ब्रेस्ट को यानी कि ये वाले जो पर्पल कलर के या ये वाले जो यहाँ पे हमें एडिपोज टिश्यू दिखाए हुए हैं ना, येलो कलर के बाद एडिपोज टिश्यू, ये वाले टिश्यू जो हैं डिटरमाइन करते हैं कि ब्रेस्ट साइज़ क्या होगा। जिस तरह हमने उसमें पढ़ा ना कि फ़ीमेल की बॉडी के हिसाब से होता है कि जी उसके यूट्राइन का या यूट्रस का साइज़ भी होगा, और इसी तरह उनकी जो है वो बॉडी फीचर्स के हिसाब से ही जो है वो या उनकी बॉडी में मौजूद एडिपोज टिश्यू की अमाउंट के हिसाब से उनकी ब्रेस्ट का साइज़ होगा। तो ये वाले जो थे वो मेजर ऑर्गन हैं फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के। हमारे कोर्स में Anatomy का जो है वो Anatomy सेशन का आज लास्ट लेक्चर था जो था Anatomy of Reproductive System। तो इसमें हमने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को पढ़ा और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को पढ़ा कि इनमें कौन-कौन से जो है वो ऑर्गन इन्वॉल्व होते हैं, उनकी यानी इनकी Anatomy क्या है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। थैंक्स।